हेलो एवरीवन, आज हम लोग SSC CHSL 2016 का Physical Geography करेंगे, जो आने वाले एग्जाम जैसे कि SSC CGL, SSC MTS और SSC CHSL के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, dissolved oxygen in rivers is close to dash parts per million. तो इसका आंसर हो जाएगा फाइव। नदियों में घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा प्रति मिलियन पाँच भाग होती है। Question number two, sulphur dioxide pollution is indicated by an excessive growth of which of the following. तो इसका आंसर हो जाएगा लाइकेंस। सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण निम्न में से किसके अत्यधिक वृद्धि होने का सूचक है? तो ये लाइकेन में अत्यधिक वृद्धि होने का सूचक है। Question number third, name the hottest planet. तो इसका आंसर हो जाएगा वेनस। वेनस सबसे गर्म ग्रह है। हालांकि मरकरी जो है सूर्य के बहुत ही नज़दीक है, सबसे नज़दीक मरकरी ही है, लेकिन फिर भी ये सबसे ज़्यादा गर्म नहीं है क्योंकि यहाँ पे कोई एटमॉस्फेयर नहीं है। जबकि वेनस पे क्या है कि एटमॉस्फेयर है और यहाँ पे सी ओ टू को ये ट्रैप कर लेता है, just like green house gas यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। इसके कारण यहाँ का जो टेम्परेचर है बहुत ही ज़्यादा होता है, 462 डिग्री सेल्सियस तक होता है। इसलिए वेनस को हॉटेस्ट प्लानिट बोला जाता है सोलर सिस्टम का। Question number four, what does B O D five refer to? तो इसका मतलब होता है biochemical oxygen demand in five days. Question number five, Kanha national park saving the rare and almost extinct species of the swamp deer also known as barasingha. Kanha national park जो कि स्वैम्प हिरन की दुर्लभ और लगभग विलुप्त प्रजातियों को बचाता है, जिसे बारासिंघा के रूप में भी जाना जाता है। Question number six, which of the following gases if present in the atmosphere can be detected by its odour? तो इसका आंसर हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड। निम्नलिखित गैसों में से कौन सा वायुमंडल में उपस्थित होने पर इसकी गंध से पता लगाया जा सकता है? तो यह है सल्फर डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड का वायुमंडल में उपस्थित होने पर इसकी गंध से पता लगाया जा सकता है। Which gas contributes most to the green house effect? तो इसका आंसर हो जाएगा वाटर वेपर। ग्रीन हाउस प्रभाव में सबसे ज़्यादा वाटर वेपर गैस का योगदान है। सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस में वाटर वेपर का योगदान है, उसके बाद carbon dioxide, then after methane, then nitrous oxide, ozone, C F C, then after last में हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स। एग्जाम में इस तीनों में से पूछा जा सकता है कि मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड और ओजोन में सबसे ज़्यादा गैस कौन सा कंट्रीब्यूट करता है ग्रीन हाउस इफेक्ट में, तो उसमें आंसर हो जाएगा मीथेन का। नेक्स्ट है, who coined the term ecology? तो इसका आंसर हो जाएगा Ernst Haeckel. Question number nine, which among the following is not a dwarf planet? तो इसका आंसर है मार्स। मार्स बौना ग्रह नहीं है, जबकि ये तीनों मेकमेक, प्लूटो और एरिस, ये तीनों बौना ग्रह है।
Question number ten, shortest day in the northern hemisphere is, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी टू सेकेंड दिसंबर। बाईस दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है उत्तरी गोलार्ध में। Question number eleven, release of which among the following is the primary reason for depletion of the ozone layer. तो इसका आंसर हो जाएगा C F C, chlorofluorocarbon ozone परत की कमी के प्राथमिक कारण है। Question number twelve, the number of biogeographical zones in India, तो इसका आंसर हो जाएगा टेन। इंडिया में टोटल दस बायोजियोग्राफिकल जोन्स हैं। एक है ट्रांस हिमालय, दूसरा हिमालय, तीसरा डिजर्ट, चौथा सेमी एराइड। इस तरह से ट्रांस हिमालय कहाँ पे है, सेमी एराइड का रीजन कौन कौन सा है, वेस्टर्न घाट का रीजन कौन कौन सा है, ये भी एग्जाम में आ सकता है कि वेस्टर्न घाट का रीजन क्या मालाबार प्लेन्स है या नहीं है। इस तरह से टोटल हमारे पास दस बायोजियोग्राफिकल जोन्स हैं। Question number thirteen, the glowing surface of the sun is called, तो ये है फोटोस्फीयर। फोटोस्फीयर को सूर्य की चमकदार सतह कहते हैं और ये एक विजिबल सरफेस है सन का। Question number fourteen, dash season is when the sun is directly overhead the equator, तो इसका आंसर हो जाएगा स्प्रिंग। स्प्रिंग मौसम तब आता है जब सूर्य भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर होता है। Question number fifteen, there is a protocol sign to reduce production of CFC known as, तो इसका आंसर हो जाएगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। सीएफसी के उत्पादन को कम करने के लिए एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किया गया है जिसे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के रूप में जाना जाता है। Question number sixteen, workers in leather tanning industries tend to suffer from skin disease. चमड़े के रंगाई के उद्योग में कार्य करने वाले श्रमिकों को स्किन डिजीज होने का खतरा होता है। Question number seventeen, who developed the idea of crop rotation, तो इसका आंसर हो जाएगा टर्निप टाउनसेंड। टर्निप टाउनसेंड ने क्रॉप रोटेशन के विचार को विकसित किया। Question number eighteen, carbon dioxide is produced by all of the following except, तो यह है global warming. Carbon dioxide global warming के कारण नहीं होता है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण ग्लोबल वार्मिंग होता है। जबकि बर्निंग फॉसिल फ्यूल से कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है, सीमेंट प्रोडक्शन से भी होता है और डिफोरेस्टेशन से भी कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस्ड होता है। Question number nineteen, Saturn is the dash planet from the sun, तो यह है sixth planet from the sun. Shani सूर्य से छठवां ग्रह है। Question number twenty, the lowest layer of atmosphere is called troposphere. वातावरण की सबसे नीचे वाली परत को ट्रोपोस्फीयर कहते हैं और सबसे ऊपर वाली परत को एक्सोस्फीयर कहते हैं। इसके बाद थर्मोस्फीयर, सबसे नीचे ट्रोपोस्फीयर, इसके बाद स्ट्रेटोस्फीयर।
Which atmospheric layer contains ozone layer? तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर। किस वायुमंडलीय परत में ओजोन परत होती है? तो ये स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन परत होती है। Question number 22, Sirius the brightest star outside solar system is also called. इसे कहते हैं डॉग स्टार भी कहते हैं। सीरियस सौर मंडल के बाहर का उज्जवल सितारा जिसे डॉग स्टार भी कहा जाता है। In terms of size Jupiter ranks number first in our solar system. आकार के संदर्भ में बृहस्पति का हमारे सौर मंडल में पहला स्थान है। Question number 24, major portion of the earth crust is mainly constituted by. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन एंड सिलिकॉन। पृथ्वी की पपड़ी का मुख्य अंश ऑक्सीजन एंड सिलिकॉन है। Question number 25, if a star is bigger than sun but not more than twice as big it will turn into a pulsar. यदि कोई सितारा सूरज से बड़ा है किंतु उससे दो गुना बड़ा नहीं है तो वह एक पल्सर में बदल जाएगा। Question number 26, what are equinox days? तो इसका आंसर हो जाएगा when day and night are equal. विषुव दिन कब होता है? जब दिन और रात बराबर होता है। Question number 27, sudden fall in the barometric reading is an indication of storm. Barometric reading में अचानक गिरावट स्टॉर्म का संकेत है। Question number 28, which among the following is not an inner planet? तो इसका आंसर है सैटर्न। इनमें से कौन सा एक आंतरिक ग्रह नहीं है? तो सैटर्न एक आंतरिक ग्रह नहीं है, जुपिटर भी नहीं है, यूरेनस भी नहीं है और नेपच्यून भी नहीं है। Question number 29, what is the mean temperature of earth? तो इसका आंसर है 16 डिग्री सेल्सियस। पृथ्वी का औसत तापमान 16 डिग्री सेल्सियस है। Question number 30, concentration of water vapour in troposphere is. तो इसका आंसर है 0 टू 4%। ट्रोपोस्फीयर में पानी के वाष्प का प्रतिशत 0 से 4% होता है। Question number 31, first country to impose carbon tax is. तो यह है न्यूजीलैंड। सबसे पहले कार्बन टैक्स लागू करने वाला देश न्यूजीलैंड है। Question number 32, spring tides occur when? तो इसका है answer the moon, the sun and the earth are in the same line. Spring tide कब होता है? जब मून, सन और अर्थ एक ही दिशा में हो। स्प्रिंग टाइड को हम लोग किंग टाइड भी बोलते हैं और ये न्यू और फुल मून के दौरान होता है। और जो हमारा दूसरा टाइड है नीप टाइड, ये 7 days after a spring tide when the sun and moon are at right angles to each other. तो नीप टाइड कब होता है? जब सन और मून एक दूसरे के लंबवत हो तभी नीप टाइड होता है। Question number 33, the great smog of 1952 was a severe air pollution event which affected.
लंदन। वर्ष उन्नीस सौ बावन की महान धुंध एक गंभीर वायु प्रदूषण घटना थी जो लंदन को प्रभावित किया था। Question number thirty four, a degree of latitude is equal to one hundred eleven kilometre. एक मिनट में लैटिट्यूड का one point eight five three kilometre होता है और एक डिग्री में एक डिग्री में सिक्सटी मिनट होता है। सिक्सटी मिनट मतलब sixty into one point eight five three is equal to one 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 point two kilometre. तो एक डिग्री में एक सौ ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर होता है। Question number thirty five, which of the following process is responsible for causing rain? तो इसका आंसर हो जाएगा इवापोरेशन एंड कंडेंसेशन। निम्न प्रक्रिया में से कौन सी बारिश पैदा करने के लिए जिम्मेदार है? तो ये इवापोरेशन एंड कंडेंसेशन है। Question number thirty six, marble is a metamorphic rock of limestone. संगमरमर लाइमस्टोन की एक कायांतरित चट्टान है। Question number thirty seven, what is the green house effect? तो इसका आंसर हो जाएगा it is the warming of earth surface due to its atmosphere. Question number thirty eight, a world heritage site is a landmark which has been officially recognised by UNESCO. एक विश्व विरासत स्थल एक सीमा चिन्ह होता है जिसे आधिकारिक रूप से यूनेस्को द्वारा स्वीकार किया जाता है। Question number thirty nine, which of the following is not a green house gas? तो इसका आंसर हो जाएगा carbon monoxide green house gas नहीं है। Question number forty, the soil found in the eastern and western coast of India is. तो इसका आंसर हो जाएगा लेटराइट। भारत के पूर्वी और पश्चिमी तट पे पाया गया मिट्टी लेटराइट मिट्टी है। Question number forty one, equal day night in both hemispheres is on twenty first March and twenty third September. दोनों गोलार्ध में समान दिन रात इक्कीस मार्च और ट्वेंटी थर्ड सितंबर को होता है। Question number forty two, Qatar is the highest per capita emitter of which of the following gases? तो इसका आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। कतर निम्नलिखित में से कौन सी गैस का सर्वोच्च प्रति व्यक्ति उत्सर्जक है? तो ये कार्बन डाइऑक्साइड है। Question number forty three, who proposed continental drift theory? तो ये है अल्फ्रेड वेजनर ने महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत का प्रस्ताव दिया था। Question number forty four, what is the approximate circumference of earth? तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी थाउजेंड किलोमीटर। पृथ्वी की अनुमानित परिधि चालीस हजार किलोमीटर है। Question number forty five, which of the following is a green house gas और gas which can deplete the ozone layer? तो इसका आंसर हो जाएगा सी एच फोर। निम्न में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस या गैस है जो ओजोन परत को नुकसान कर सकता है? तो ये मीथेन गैस है। Question number forty six, who discovered Pluto? तो इसका आंसर हो जाएगा क्लाइडी टॉम्बॉग ने प्लूटो की खोज की थी।
Question number 47, which is the coldest planet? तो इसका आंसर हो जाएगा नेपच्यून। सबसे ठंडा ग्रह नेपच्यून है। Question number 48, Earth revolves around sun, who was the first one to present the theory? तो इसका आंसर है कोपेरनिकस। पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है, इस सिद्धांत को पेश करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो ये था Copernicus. Question number 49, algae belongs to which of the following levels of the ecosystem? तो यह प्रोड्यूसर्स। शैवाल पारिस्थितिकी तंत्र के निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा है? तो ये प्रोड्यूसर्स है। Question number 50, which planet has the maximum number of satellites? तो यह है जुपिटर। जुपिटर पे सबसे अधिकतम उपग्रह है। Question number 51, which of the following is renewable source of energy? तो यह है प्लांट। निम्न में से कौन सा नवीकरणीय ऊर्जा का एक स्रोत है? तो यह है plant. Question number 52, name the international treaty design to protect the ozone layer from CFCs. तो यह है Montreal protocol. Dash is the time taken by the earth to return to a given point in its orbit with reference to a fixed star. तो इसका आंसर हो जाएगा साइडरियल ईयर। साइडरियल ईयर एक स्थिर तारे के संदर्भ में पृथ्वी द्वारा अपनी कक्षा में दिए गए बिंदु पर लौटने के लिए लिया गया समय है। Question number 54, the ozone layer is present in which atmospheric layer? तो यह होगा stratosphere. Question number 55, excessive richness of nutrients in a lake और other body of water is called. तो यह होगा यूट्रोफिकेशन। किसी झील या जलाशय में स्थित पोषक तत्वों की अत्यधिक समृद्धि को यूट्रोफिकेशन कहा जाता है। Question number 56, which of the following constitutes highest percentage of green house gases? तो ये होगा कार्बन डाइऑक्साइड। निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैसों के योगदान का उच्चतम प्रतिशत है? ये कार्बन डाइऑक्साइड है। Question number 57, who was the first to measure the circumference of earth? तो इसका आंसर हो जाएगा एराटोस्थेनिस। पृथ्वी की परिधि को मापने वाला पहला व्यक्ति था। Question number 58, the largest estuarine mangrove forest in the world is at Sundarban National Park. दुनिया में सबसे बड़ा मुहाने का मैंग्रोव वन सुंदरबन नेशनल पार्क है। Question number 59, dash is a natural electrical phenomenon characterized by the appearance of streamers of reddish or greenish light in the sky, especially near the northern or southern magnetic pole. तो इसका आंसर हो जाएगा अरोरा। अरोरा एक प्राकृतिक विद्युत घटना है जो कि आकाश में लाल या हरे रंग की रोशनी की उपस्थिति में जो विशेष रूप से उत्तरी या दक्षिणी चुंबकीय ध्रुव के निकट घटित होती है। June 21 marks the winter solstice in the hemisphere. तो इसका आंसर हो जाएगा southern.
21 जून को शीतकालीन अयनांत साउदर्न गोलार्ध में होता है। Question number 61, a bound collection of maps is called. तो इसका आंसर हो जाएगा एटलस। नक्शे के बंधे हुए संग्रह को एटलस कहा जाता है। Question number 62, who was the first Indian astronomer to calculate the time taken by Earth to orbit the sun? तो इसका आंसर हो जाएगा भास्कराचार्य। पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा के लिए लगने वाला समय की गणना करने वाले पहले भारतीय भूगोलशास्त्र कौन थे? तो ये भास्कराचार्य थे। Question number 63, which of the following is a greenhouse gas और gas which can deplete the ozone layer? तो ये होगा सी सी एल एफ थ्री। इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस या गैस है जो ओजोन परत को समाप्त कर सकता है? तो ये सी सी एल एफ थ्री है। Question number 64, which of the following is a greenhouse gas और gas which can deplete the ozone layer? तो इसका आंसर हो जाएगा C H C L two F. Basically it's a chlorofluorocarbon. Question number 66, which of the following is a greenhouse gas और gas which can deplete the ozone layer? तो ये होगा N two O. Question number 67, instrument for measuring blueness of the sky और ओशियन इज कॉल्ड. तो यह है साइनोमीटर। आकाश और समुद्र की नीलिमा को मापने के लिए यंत्र को साइनोमीटर कहा जाता है। Question number 68, the rainfall due to upward movement of air caused by convergence of cold air masses against warm air masses is called. तो यह होगा फ्रंटल रेनफॉल। गर्म हवा की मात्रा के खिलाफ ठंडी हवा की मात्रा के अभिसरण की वजह से वायु के ऊपर की ओर प्रचलन के कारण होने वाली वर्षा को फ्रंटल रेनफॉल कहा जाता है। What is the distance from the centre of the earth to the centre of the moon called? तो ये होगा orbital radius of the moon. पृथ्वी के केंद्र से चंद्रमा के केंद्र तक की दूरी orbital radius of the moon है। Question number 70, the outermost layer of the earth atmosphere is exosphere. वायुमंडल की सबसे बाहरी परत एक्सोस्फीयर है। Question number 71, Triton is the moon of which planet? तो यह है नेपच्यून। ट्रिटन नेपच्यून ग्रह का चंद्रमा है। International date line passes through middle of ocean. तो यह है पैसिफिक। इंटरनेशनल तिथि लाइन पैसिफिक महासागर के बीच से होकर गुजरती है। Question number 73, which of the following is a greenhouse gas और a gas which can deplete the ozone layer? तो यह है C H two C L F. निम्नलिखित में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस या गैस है जो ओजोन परत को समाप्त कर सकता है? तो ये C H two C L F है।
Question number 74, the ozone layer is mainly found in the lower portion of the stratosphere. Question number 75, a hard coal containing little volatile matter is called anthracite. सख्त कोयला जो थोड़ा वाष्पशील पदार्थ युक्त है उसे एंथ्रासाइट कहा जाता है। Question number 76, which of the following is a green house gas और gas which can deplete the ozone layer? तो ये है C H C L F two. Dash are also called monsoon forests. तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट को भी मानसून वन कहा जाता है। Question number 78, dash is the movement of chemical in the upper layers of the soil into lower layers और into ground water by being dissolved in water. तो इसका आंसर हो जाएगा लीचिंग। मिट्टी की ऊपरी परत में स्थित रसायनों का पानी में घुले होने के कारण मिट्टी की निचली परतों में या भूजल में होने वाला संचालन को लीचिंग कहते हैं। Question number 79, which of the following is a green house gas और gas which can deplete the ozone layer? तो यह है C C L two F two. The tropic of dash passes almost half way through India. तो यह है कैंसर। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत के लगभग आधे हिस्से से होकर गुजरती है। Human beings belongs to which category of the ecosystem? तो यह है ओमनीवोरस। मानव प्रजाति पारिस्थितिकी तंत्र की ओमनीवोरस श्रेणी से संबंधित है। Question number 82, the outermost layer of earth is called. तो यह है क्रस्ट। पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को क्रस्ट कहते हैं। Question number 83, which of the following is not considered as a part of the abiotic environment? तो यह है प्लांट्स। निम्न में से किसे अजैविक पर्यावरण के एक भाग के रूप में नहीं माना जाता है? तो यह है plants. Question number 84, a volcano that is not expected to erupt again is called. इसे कहते हैं extinct volcano. Question number 85, the upper part of the heterosphere is composed almost completely of which gas? तो यह है हाइड्रोजन। हेटेरोस्फीयर का ऊपरी भाग पूरी तरह से हाइड्रोजन गैस से बना है। Question number 86, the ionosphere overlaps which two layers of the atmosphere? तो इसका आंसर हो जाएगा एक्सोस्फीयर एंड थर्मोस्फीयर। आयनोस्फीयर वातावरण के किस दो परतों का ओवरलैप करता है? तो ये एक्सोस्फीयर एंड थर्मोस्फीयर का ओवरलैप करता है। Question number 87, which are the oldest mountains in India? तो यह है अरावलीज। भारत के सबसे पुराने पहाड़ अरावली है। Question number 88, which planet is also referred to as a dwarf planet? तो यह प्लूटो एक बौना ग्रह है।
Question number 89, in terms of size Earth ranks number dash in our solar system. तो इसका आंसर हो जाएगा फिफ्थ। आकार के संदर्भ में पृथ्वी हमारे सौर मंडल में पांचवें क्रमांक पे आती है। Question number 90, Earth is the third planet from the sun. पृथ्वी सूर्य से तीसरा ग्रह है। Question number 91, which country is the largest producer of rice? तो इसका आंसर हो जाएगा चाइना। चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश चाइना है। Question number 92, methane an air pollutant is produced. तो इसका आंसर है by digestion of food by animals. Methane नामक एक प्रदूषक का उत्पादन पशुओं के द्वारा भोजन के पाचन के कारण होता है। Question number 93, which Indian lake is renowned as the lagoon lake of India? तो यह है चिलिका लेक। भारत की लैगून झील के रूप में चिलिका लेक प्रसिद्ध है। Question number 94, which of these rivers do not flow through Punjab? तो इसका आंसर है गंगा। गंगा नदी पंजाब से होकर नहीं बहती है, जबकि सतलज, रावी और झेलम पंजाब से होकर बहती है। Question number 95, Madhya Pradesh has the highest number of reserves of which of the following animals? तो यह है tiger. Question number 96, which country has the most coal reserves? तो यह है यूएसए। यूएसए में सबसे ज़्यादा कोयला का भंडार है। Question number 97, the Gir National Park and the Sasan Gir Sanctuary of Gujarat are the only wildlife sanctuaries in India that have Asiatic lions. Gir National Park और सासन गिर सेंचुरी में एशियाटिक लायंस पाए जाते हैं। Question number 98, Corbett National Park was established to protect which animal? तो यह है बंगाल टाइगर्स। बंगाल टाइगर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए कॉर्बेट नेशनल पार्क को एस्टेब्लिश किया गया था। Question number 99, evidence suggest that life on earth has existed for about 3.5 billion years. प्रमाण बताते हैं कि पृथ्वी पर जीवन लगभग 3.5 बिलियन ईयर्स से अस्तित्व में है। Question number 100, longest day in the northern hemisphere is 21 June. उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन 21 जून है। Question number 101, which is the closest star to our solar system? तो ये प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। हमारे सौर मंडल का निकटतम तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। Question number 102, which planet is known as red planet? तो ये है मार्स। मार्स ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। Question number 103, in which direction does the earth rotates around its axis?
तो यह है वेस्ट टू ईस्ट। पृथ्वी किस दिशा में अपनी धुरी के चारों ओर घूमती है? तो ये वेस्ट टू ईस्ट के दिशा में घूमती है। Question number 104, which device is used to measure earthquakes? तो इसका आंसर हो जाएगा सिस्मोग्राफ। भूकंप को मापने के लिए कौन सी डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो ये सिस्मोग्राफ है जिसका उपयोग किया जाता है। Question number 105, automobile exhaust leads to a poisonous pollutant. तो इसका आंसर हो जाएगा कार्बन मोनोक्साइड। ऑटोमोबाइल उत्सर्जन एक जहरीला प्रदूषक को बढ़ावा देता है और यह जहरीला जहरीला प्रदूषक कार्बन मोनोक्साइड है। Question number 106, sunlight reaches earth in how many minutes? तो यह है 8 मिनट। सूरज की रोशनी 8 मिनट में पृथ्वी तक पहुंचती है। Question number 107, which among the following is false about earth? तो यह it is also known as red planet, ये गलत है धरती के बारे में, जबकि ये डेंसेस्ट प्लानेट भी है, ये फिफ्थ लार्जेस्ट प्लानेट भी है और ये third planet from the sun भी है। Question number 108, which of the following gases emitted from automobile exhaust is poisonous? तो यह है कार्बन मोनोक्साइड। ऑटोमोबाइल से उत्सर्जित निम्नलिखित गैसों में कौन सी गैस जहरीली होती है? तो ये कार्बन मोनोक्साइड है जो जहरीली होती है। Kaziranga National Park is the only natural habitat of the endangered one horned rhinos. Kaziranga राष्ट्रीय उद्यान किस लुप्त प्राय प्राणी का एकमात्र प्राकृतिक आवास है? तो ये वन हॉर्न्ड राइनोज का एकमात्र प्राकृतिक आवास है। Question number 110, Earth is also known as blue planet. पृथ्वी को ब्लू प्लैनेट के रूप में भी जाना जाता है। Question number 111, ozone hole is caused by chemicals like chlorofluorocarbon. Ozone छेद सीएफसी जैसे रसायनों के कारण होता है। Question number 112, Venus is the dash planet from the sun. तो ये सेकेंड प्लैनेट है सूर्य से। Question number 113, in terms of size Saturn ranks number dash in our solar system. तो यह है सेकेंड। आकार के संदर्भ में शनि का स्थान दूसरा है हमारे सौर मंडल में। Question number 114, which of the following states has the maximum area of mangrove forest? तो इसका आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल राज्य में मैनग्रोव वन सबसे अधिक है। Question number 115, Mars is the planet from the sun fourth. मंगल ग्रह सूर्य से चौथे स्थान पर है। Question number 116, to which habitat is the turtle Petrie adapted? तो इसका आंसर हो जाएगा सी। टर्टल पेट्री किस प्रकार के आवास को अपनाते हैं? तो इसका आंसर है C. In terms of size Uranus ranks number dash in our solar system. तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। आकार के संदर्भ में यूरेनस नंबर थर्ड पे आती है हमारे सौर मंडल में। Question number 118, in terms of size Mars ranks number in our solar system. तो इसका आंसर हो जाएगा सेवंथ। आकार के संदर्भ में मंगल का स्थान सातवां है हमारे सौर मंडल में।
Question number 119, in terms of size Neptune ranks number dash in our solar system. तो यह है फोर्थ। आकार के संदर्भ में नेपच्यून का स्थान चौथा है हमारे सौर मंडल में। Question number 120, Mercury is the first planet from the sun. बुध सूर्य से पहला ग्रह है। Question number 121, Uranus is the planet from the sun. Seventh. In terms of size Venus ranks number dash in our solar system. तो यह है सिक्स्थ। शुक्र हमारे सौर मंडल में छठवें क्रमांक पे आता है आकार के संदर्भ में। Question number 124, earth crust mainly contains silica. पृथ्वी की परत में मुख्य रूप से सिलिका होती है। Question number 125, the longest day of the year in the northern hemisphere occur on. तो यह है ट्वेंटी फर्स्ट जून। उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन ट्वेंटी फर्स्ट जून को होता है। Question number 126, name the longest river in India. तो इसका आंसर है गंगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का Physical Geography का क्वेश्चन एंड आंसर जो SSC CHSL 2016 में पूछा गया था। हमारा नेक्स्ट Topic होगा पॉलिटी से जो SSC CHSL 2016 में पूछा गया था। हालांकि Physical Geography में जो क्वेश्चन आंसर आए थे CHSL में, उसके स्टार्टिंग के जो 70 क्वेश्चन थे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो एग्जाम में आ सकते हो, लेकिन लास्ट के जो 30 से 40 क्वेश्चन थे वो बहुत ही ईजी आए थे, वो बार बार एक ही थ्योरी पे रिपीट हो रहे थे। तो कृपया आप उसे एक बार ही देखें, और लेकिन स्टार्टिंग का जो 70 क्वेश्चन है उसे आप 2-3 बार रिवीजन कर लें, हो सकता है कि ये आपके एग्जाम में डायरेक्टली आ सकता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like share and subscribe जरूर करें।